जी हाँ दोस्तों, आपने थंबनेल बिल्कुल सही देखा है। हमारे देश में से Income Tax Act खत्म होने वाला है और Income Tax Act के बदले Direct Tax Code इंप्लीमेंट होने वाला है। दोस्तों, ये बात है 2009 की, जब हमारे देश में यूपीए गवर्नमेंट ने पहली बार लोकसभा में Direct Tax Code बिल 2010 प्रेजेंट किया था, जिसको कि किसी कारणवश लोकसभा में पास नहीं कर पाए थे और बाद में उस बिल को स्टैंडिंग कमेटी के पास रिवीजन के लिए भेज दिया गया था। देन बात आती है 2012 में दोबारा उस बिल को प्रेजेंट किया गया, लेकिन अगेन वो पास नहीं हो पाया। उसके बाद फिर उस बिल पर काफी लंबे समय तक काम चलता रहा और 2017 में finance minister द्वारा उस पर एक कमेटी इस्टेब्लिश की गई, जिसने उस Direct Tax Code पर रीवर्किंग करी। अब हाल ही में ये Direct Tax Code पर जो डिस्कशन है वो फिर से गर्म हो गया है। अभी Income Tax का 165 डे सेलिब्रेशन मनाया गया था, जिसमें कि हमारी finance minister निर्मला सीतारमन ने एक मेजर अनाउंसमेंट करी है और उस मेजर अनाउंसमेंट में उन्होंने सबसे पहले इस बात का जिक्र किया है कि finance ministry direct tax code पर काम कर रही है और आने वाले छह महीने के अंदर अंदर वो इसको फाइनलाइज कर लेंगे। दोस्तों, उम्मीद लगाई जा रही है कि जो बजट 2025 प्रेजेंट किया जाएगा उसमें Direct Tax Code को इंप्लीमेंट करने की बात कर दी जाएगी। ऐसा नहीं है कि ये Direct Tax Code कुछ नई चीज है, ये एक्चुअली में 2010 में यूपीए गवर्नमेंट की तरफ से प्रेजेंट कर दी गई थी। हालांकि Income Tax Act में और Direct Tax Code में काफी सिमिलैरिटीज रहेंगी, जैसे कि आपने अपने सर्विस टैक्स में और जीएसटी में देखा होगा तो जो बहुत सारे प्रोविजंस रहते हैं, जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है वो मोर और लेस सेम ही रहेगा। लाइक सर्विस टैक्स और जीएसटी को अगर आप कंपेयर करेंगे तो इसी प्रकार से आपको Direct Tax Code में भी देखने को मिलेगा। जो आपके Income Tax के बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो ऑलमोस्ट इसमें सेम रहेंगे। लेकिन दोस्तों फिर भी काफी सारे डिफरेंसेस हैं जो कि Direct Tax Code में आपको देखने को मिल सकते हैं in comparison to Income Tax Act, जिसमें सबसे बड़ा डिफरेंस अगर मैं आपको बताऊं तो वो है रैशनलाइजेशन ऑफ द लॉ। अगर आप Income Tax को देखते हैं तो उसमें काफी जगह पर कुछ बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटीज होती हैं, प्रोविजन डिफिकल्ट होते हैं, अंडरस्टैंडिंग इतनी इजी नहीं होती है उन केसेस में। तो यहाँ पर ये मेक श्योर किया जा रहा है कि जब Direct Tax Code इंप्लीमेंट हो जाएगा तो वहां पर आपके लिए प्रोविजन समझना बड़ा आसान होगा, चीजों को एक सिंपल मैनर में एक्सप्लेन किया जाएगा। बट इसके अलावा कुछ और भी डिफरेंसेस हैं जो आपको Direct Tax Code में देखने को मिल सकते हैं, जिसमें सबसे पहले मैं बात करूं ईयर को लेकर। दोस्तों, अगर आपने नोटिस किया होगा Income Tax में दो तरह के ईयर आप देखते हैं, एक होता है असेसमेंट ईयर, एक होता है प्रीवियस ईयर।
लेकिन अगर आप Direct Tax Code वाले बिल को देखेंगे जो कि 2010 में प्रेजेंट किया गया था, तो वहाँ पर आप ये पाएँगे कि वो केवल और केवल फाइनेंशियल ईयर के रेस्पेक्ट में डिस्कशन करता है। इसका मतलब जैसे हमारा जीएसटी में रहता है, एक, एक ही ईयर होता है, that is called financial year, तो सेम कॉन्सेप्ट को वहाँ पर इंप्लीमेंट किया गया है। तो वहाँ पर आपको असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर देखने को नहीं मिलेगा, only the financial year will be consider. Whereas अगर मैं अगले डिफरेंस की बात करूँ तो अगर आपने Income Tax Act में नोटिस किया होगा तो रेजिडेंशियल स्टेटस को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, जिसमें से एक होता है resident ordinarily resident, second one is the resident not ordinarily resident and third होता है नॉन रेजिडेंट। अगर आप Direct Tax Code को देखेंगे तो उसके बिल में यहाँ पर दो ही सेग्रीगेशन दिए हैं, इधर रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट। इसका मतलब रेजिडेंट के अंदर जो फर्दर क्लासिफिकेशन आप देखते हैं वो आपको वहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों इसके बाद जो आपको major difference direct tax code में देखने को मिलेगा वो है कैटेगराइजेशन ऑफ द income. तो यहाँ पर जो सबसे बड़ा चेंज आपको देखने को मिल रहा है वो आपके income के कैटेगराइजेशन में है। Income Tax Act में आपकी income का कैटेगराइजेशन नहीं है, whereas Direct Tax Code में आपकी income को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाएगा। One is the special income and second one is the other than special income. अब दोस्तों सवाल ये उठता है, क्या हमें Direct Tax Code बिल को पढ़ना चाहिए? क्या हमें Direct Tax Code बिल जो कि 2010 में इंप्लीमेंट किया गया था उसको समझना चाहिए? क्योंकि अभी अगर मैं बात करूँ तो फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से ये तो अपडेट आ गया है कि वो Direct Tax Code पर काम कर रहे हैं और अगले छह महीने में इसको इंप्लीमेंट करने की भी उन्होंने पूरी तैयारी कर ली है। तो ऐसे में हमें 2010 वाले Direct Tax Code के बिल को रेफर नहीं करना चाहिए, बिकॉज अगर आप देखेंगे आज 2024 है, पिछले 14 साल में मेजर चेंजेस हो चुके हैं Income Tax Act के अंदर। तो डेफिनेटली इस बार जो नया बिल प्रेजेंट होगा वो नए सिरे से ही ड्राफ्ट किया जाएगा। हालाँकि उसमें कुछ चीजें ऐसी उठाई जाएँगी जो कि 2010 वाले Direct Tax Code में बिलोंग करती होंगी। तो अब आपको वेट करना पड़ेगा जब तक कि नया ड्राफ्ट नहीं आ जाता है फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से Direct Tax Code का, तो आप उसको रेफर मत करिएगा। बट डेफिनेटली बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए आप 2010 वाले Direct Tax Code को रेफर कर सकते हैं जो कि उस समय पर प्रेजेंट किया गया था। दोस्तों ये जो Direct Tax Code आ रहा है हमारे देश में in place of the income tax, ये आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी की तरह से काम कर सकता है। बीइंग अ प्रोफेशनल, जब आप जीएसटी को देखते हैं, हमारे देश में से सर्विस टैक्स को खत्म किया गया, वैट को खत्म किया गया, देन जीएसटी इंप्लीमेंट हुआ, तो वहाँ पर आप लोगों के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज जनरेट हुई।
आपने एक नए लॉ को समझा, आपने नए प्रोविजंस को देखा विद अ बेसिक कॉन्सेप्ट जहां पर सेम रहता है, तो ऐसे ही आपके लिए यहां पर भी अपॉर्चुनिटीज डेवलप होंगी। तो जितने भी यहाँ पर प्रोफेशनल्स हैं वो सभी Direct Tax Code को पढ़ पाएंगे, समझ पाएंगे, देन अकॉर्डिंगली अपने क्लाइंट्स पर, इंडस्ट्रीज पर उसकी एप्लीकेशंस कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप इस चेंज को एक अपॉर्चुनिटी की तरह से ही समझिएगा, it will not be a challenge for you. And definitely यहाँ पर लॉ बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई हो जाएगा by the implementation of Direct Tax Code, और गवर्नमेंट यहाँ पर बहुत ज़्यादा अग्रेसिव है इस पॉइंट ऑफ टाइम पर, तो डेफिनेटली ये बहुत जल्द ही हमारे देश में इंप्लीमेंट भी हो जाएगा। दोस्तों, Direct Tax Code से रिलेटेड अभी तक का यही अपडेट है from the finance ministry, and जैसे ही उनकी तरफ से इस पर कोई भी फर्दर अपडेट आएगा तो मैं मेरे इस चैनल पर आपको रेगुलरली अपडेट देता रहूंगा। तो Direct Tax Code से रिलेटेड अगर कोई भी अपडेट आप पाना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे द्वारा चैनल पर लाई गई लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। दोस्तों, आपसे मिलता हूं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then, thank you, bye bye.